बॉलीवुड कपल रणवीर सिंह और दीपिका पादुकोण की तो वाहवाही है। कुछ महीनों पहले इन्होंने अलीबाग में घर खरीदा था और उसमें गृह प्रवेश पूजा की और अब शाहरुख खान के घर मन्नत के पास इनके नए घर के बनने की खबर आ रही है। सोशल मीडिया पर एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें रणवीर और दीपिका के नए घर पर कंस्ट्रक्शन चलता दिख रहा है। बिल्डिंग के बाहर नागपाल डेवलपर्स का बोर्ड भी लगा हुआ है। साफ तौर पर जाहिर है कि रणबीर दीपिका की बिल्डिंग को नागपाल डेवलपर्स तैयार कर रहे हैं। मुंबई में स्थित ये बिल्डिंग चार फ्लोर की होगी। सी फेसिंग ये बिल्डिंग है और कपल को कुछ और महीने इसमें शिफ्ट होने में लगने वाले हैं, क्योंकि कंस्ट्रक्शन का काम अभी काफी हद तक पूरा नहीं हुआ है। इसके साथ ही नागपाल डेवलपर्स ने एक छोटी सी स्क्रीन अपने बैनर के ऊपर लगाई हुई है, जिसमें देखा जा सकता है कि पूरी तैयारी की होने के बाद ये बिल्डिंग कैसी दिखेगी। सिर्फ शाहरुख के मन्नत के पास ही नहीं, बल्कि सलमान के गैलेक्सी अपार्टमेंट के पास भी ये बिल्डिंग है। पहले रिपोर्ट्स में पीटीआई ने बताया था कि रणवीर सिंह ने बैंडस्टैंड के पास स्थित एक बिल्डिंग में रणवीर सिंह ने 16, 17, 18 और 19 फ्लोर खरीदा है। इन चारों अपार्टमेंट की कीमत रणवीर सिंह को टोटल 119 करोड़ के आसपास बताई जा रही है। रिपोर्ट्स में ये भी कहा जा रहा था कि रणवीर सिंह और दीपिका पादुकोण पिछले तीन साल से जुहू और बांद्रा स्थित घर देख रहे हैं। आखिर में इन्होंने सागर रेशम बिल्डिंग में अपार्टमेंट बुक कर दिया। हालांकि रणवीर सिंह या दीपिका पादुकोण की ओर से इस पर कोई बयान नहीं दिया गया है। फिल्म फेयर में अपने नए घर के बारे में बात करते हुए रणवीर सिंह ने सिर्फ इतना कहा था कि 12 सालों से मैं खुद का घर खरीदने का सपना देख रहा था, जो अब पूरा हो चुका है। दीपिका ने एक इंटीरियर डिजाइनर को हायर किया है जो बेंगलुरु से है, वो हमारे घर को डेकोरेट करेगा। मैं और दीपिका 10 साल से साथ है, पहले रिलेशनशिप और फिर शादी। तभी से दोनों अपने सपनों का महल तैयार करने का सोच विचार कर रहे थे, जो अब पूरा हुआ। Bureau report, metro Mumbai.